Hello friends, welcome to Meetu's kitchen. आज मैं आपके लिए ये बहुत ही सुंदर चॉकलेट की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये डिज़ाइनर चॉकलेट्स बहुत ही इजी तरीके से आप ही घर में बना सकते हो और आप देख रहे होंगे कि कितनी ब्यूटीफुल लग रही हैं। तो वैलेंटाइन आने वाला है और आप लोगों के लिए कुछ खास मैंने सोचा बनाया जाए जो कि आसान भी हो, कम सामानों में बन जाए और ये इजीली अवेलेबल इंग्रेडिएंट के साथ भी बना है। आप इस वैलेंटाइन पे ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा और बहुत अमेजिंग है। वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको सारे जितने भी यहाँ पे टिप्स हैं, ट्रिक्स हैं, वो सभी पता चल जाए और आप भी इतनी बढ़िया चॉकलेट अपने घर पर बना सके। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसका डिज़ाइन कितना सुंदर है। इस तरीके के बॉनबॉन्स बनाने के लिए आपको बहुत आसान तरीका मैं बताऊंगी और आपको विंटर में कैसे चॉकलेट हैंडल करना है ये भी बताऊंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ आज ये चॉकलेट हमने बनाया है बॉर्बन बिस्किट से और ये बॉर्बन बिस्किट जनरली घर में अवेलेबल होता है। अगर नहीं है तो आप कोई भी चॉकलेट फ्लेवर बिस्किट यूज़ कर सकते हो इसकी जगह, जो भी घर में आपके पास अवेलेबल हो। और यहाँ पर यहाँ मैं इसकी सिर्फ फोर पीस लेने वाली हूँ जो कि हमारे Chocolate Recipe के लिए काफ़ी होंगे। तो बस ये चार पीसेस बिस्किट के साथ हम अपनी ये चॉकलेट बनाएंगे। इतने सारे बॉनबॉन्स हम बनाकर तैयार करेंगे। तो बस सबसे पहले आपको इसका पाउडर बनाना है। इसके लिए मैं इसे मिक्सी के जार में तोड़ के डाल दूंगी और फिर हम इसे बिल्कुल महीन ग्राइंड कर लेंगे। अब यहाँ मैंने मेल्टेड चॉकलेट लिया है जो कि मैंने मिल्क और डार्क दोनों को मिक्स करके 50 ग्राम्स लिया है। तो आप देख सकते हो मैंने इसे पहले ही माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया और यहाँ टेम्परिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम बॉनबॉन्स बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ ट्रफल्स भी बना सकते हैं। ये टू इन वन रेसिपी है। तो सबसे पहले हम इसके लिए ट्रफल तैयार करेंगे और ट्रफल बनाने के लिए ही आपको चॉकलेट चाहिए। साथ में मैंने कंडेंस मिल्क लिया है, तो दो बड़े चम्मच जितना भर के कंडेंस मिल्क आपको लेना है और इसे डाल देना है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए। ये आप देख सकते हो जैसे ही मैंने कंडेंस मिल्क डाला है चॉकलेट गाढ़ी होनी शुरू हो गई है। और यहाँ मैंने जो पाउडर बनाया बिस्किट का वो मैं इसमें डाल दूँगी और बस अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करके इसका डो जैसा बना लेना है। जैसे जैसे मिक्स करेंगे ये डो की फॉर्म में आ जाएगा। तो आप देख सकते हो विंटर सीज़न है इसलिए मैंने इसे फ्रिज में नहीं रखा है। ये चॉकलेट अपने आप हार्ड होके हमारा डो जैसा बन गया है। कुछ भी हमें डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ानी है तो आप इसमें थोड़ा सा ग्लूकोज सिरप भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। अब हमारा जो तैयार किया हुआ डो है बस इससे हमें छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेने हैं। और आप एक साइज़ के बॉल्स बनाने के लिए कोई मेज़रिंग स्पून भी यूज़ कर सकते हैं और आप मेज़रिंग स्केल पर डो को मेज़र करके भी बॉल्स बना सकते हैं अगर आप सेलिंग पर्पज़ के लिए इसे बना रहे हैं। तो ये देखिए मैंने सारे बॉल्स रेडी कर लिए हैं और बस अब मैं इन्हें फ्रिज में सेट होने के लिए रखूँगी क्योंकि हम यहाँ बॉनबॉन्स बना रहे हैं। अगर आप ट्रफल बना रहे हैं तो इसे आप कोको पाउडर से कोट कर सकते हैं या कोई भी तरीके की गार्निशिंग यूज़ कर सकते हैं और आपके बॉन जो ट्रफल्स हैं वो बिल्कुल रेडी हो गए हैं। लेकिन हमें बॉनबॉन्स बनाने के लिए आगे एक और प्रोसेस करना होगा। इसके लिए यहाँ मैंने वाइट चॉकलेट लिया है और चॉकलेट को मेल्ट करने के बाद ही हम इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। ये वेजिटेबल ऑयल है, इसमें कोई फ्रेगनेंस नहीं होना चाहिए, तो आप इस बात का ध्यान रखें। और ऑयल डाल के बस आपको अच्छे से इसे मिक्स करना है। और साथ में मैंने यहाँ थोड़ा सा कलर लिया है, तो ये मेरा ऑरेंज कलर है, ये कैंडी कलर है और मैं टूथपिक से बस एक हल्का सा इसमें कलर ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा कलर नहीं देना है, एक हल्का सा शेड इफ़ेक्ट देना है। और अब देखिए हम इसमें एक और कलर ऐड कर देते हैं, तो टू कलर मैं ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ दो से ज़्यादा कलर ले सकते हैं या किसी एक सिंगल कलर में भी इस बॉनबॉन को बनाया जा सकता है, जो भी आपका फेवरेट कलर है। अब जो हमारे बोरबॉन के ट्रफल्स हैं, इन ट्रफल्स को एक टूथपिक में आपको अच्छे से इंसर्ट करना है और देखिए इस तरीके से आपको फिर इसे रोल करते हुए यानी घुमाते हुए एक कोटिंग करनी है चॉकलेट की। अब जो हमने फ्रिज में इसे रखा था उसका यही रीज़न था जिससे कि बहुत आसानी से हमारी चॉकलेट सेट हो जाए, इसीलिए हमने अपने बॉर्बॉन चॉकलेट के जो बॉल्स हैं इन्हें फ्रिज में डाला था और आप देख सकते हो कितनी बढ़िया कोटिंग हो गई है। साइड में मैंने यहाँ एक फॉर्म लिया है, उस फॉर्म के अंदर हम इसे लगा देंगे। टूथपिक को इस तरीके से इंसर्ट करके रखेंगे, इससे हमारा चॉकलेट बिल्कुल बढ़िया फिनिश के साथ सेट हो जाएगा। तो इसी तरीके से मैं दूसरा बॉनबॉन भी आपको रेडी करके दिखा देती हूँ। ये देखिए एक पतली कोटिंग हमें इस पर चढ़ा लेनी है और चॉकलेट जो हमारे बॉर्बॉन्स हैं ठंडे होने की वजह से फटाफट इस पर जम जाएगा और आपकी एक बढ़िया फिनिशिंग वाली चॉकलेट बनकर तैयार होगी। एक्स्ट्रा चॉकलेट निकालने के लिए आप इस तरीके से हल्का हल्का कटोरी पे रख कर टैप कर ले तो जो एक्सेस चॉकलेट है वो रिमूव हो जाएगा। और इसी तरीके से आप इसे स्टैंड पे लगाते जाएं। बॉर्बॉन बिस्किट से बनी हुई ये बॉर्बॉन चॉकलेट आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ बनता है और बहुत टेस्टी भी लगता है। तो विंटर का सीज़न है, चॉकलेट बहुत जल्दी सेट हो जाता है और मुझे तो 10 मिनट ही लगा और मेरी चॉकलेट बहुत अच्छे से सेट हो गई है। मैंने इसे फ्रिज में भी नहीं रखा है। गर्मियों में अगर आप चाहें तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन विंटर सीज़न में ऐसे ही आप इसे 5-10 मिनट के लिए छोड़ दें और चॉकलेट बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम टूथपिक निकाल लेते हैं और देखिए यहाँ पर टूथपिक निकालने के बाद आपको हल्का सा नाइफ़ से अगर कुछ रह गया है भाग तो उसे क्लीन कर लेना है और हमारा बहुत ही बढ़िया बॉर्बॉन का चॉकलेट बनकर तैयार हो गया है।
इसे निकालने की टेक्निक देखिए एक बार। आपको धीरे धीरे से जो हमने टूथपिक लिया था उसे लेफ़्ट राइट मूव करते हुए निकालना है ताकि आपकी जो बॉर्बन की कोटिंग है वो टूटे नहीं। तो इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा, नहीं तो कई बार निकालते टाइम कोटिंग टूट जाती है और फिर से करनी पड़ती है। तो आप देख सकते हो हमारी चॉकलेट बहुत आसानी से निकल रहे हैं और आप चाहें तो बच्चों को अगर टूथपिक के साथ देना चाहते हैं तो बच्चों के लिए लॉलीपॉप के जैसे भी इसे बना कर दे सकते हो। तो देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइनर बॉर्बन चॉकलेट तैयार है और फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसे गिफ्ट कर सकते हैं। हम इसे थोड़ा सा और डिज़ाइन करेंगे। तो ये सारे चॉकलेट्स मैंने निकाल लिए हैं और अब इन सभी चॉकलेट को मैं आपको एक अलग तरीके से डिज़ाइन करना बताऊंगी। आप इनकी शाइनिंग देखिए, बहुत बढ़िया बना है फ्रेंड्स। तो आप इस तरीके से वैलेंटाइन पे ज़रूर बनाइएगा। तो अब इसे डिज़ाइन करने के लिए यहाँ मैंने थोड़ा सा फॉन्डेंट लिया है फ्रेंड्स, और फॉन्डेंट आपको इजीली मार्केट में मिल जाता है। और यहाँ मैं जेल कलर से इसे कलर करने वाली हूँ। ये वाइट कलर का है, तो यहाँ मैंने एक ड्रॉप रेड कलर डाला है। ये रेड जेल कलर यूज़ करने से हमारा फॉन्डेंट बहुत इजीली और बहुत अच्छे से कलरफुल हो जाता है। हमेशा फॉन्डेंट को जब भी कलर करें तो जेल कलर का ही यूज़ करें। लिक्विड कलर से थोड़ा सा बह जाएगा और आप अच्छे से इससे काम नहीं कर पाओगे। तो इन कुछ पॉइंट्स का ख्याल रखना होता है। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। कलरफुल फॉन्डेंट रेडी है और इसे मैंने शुगर से कोट किया है और इसे अब हम थोड़ा सा बेलेंगे। और ये मैंने कटर लिया है, तो यहाँ पर मैंने एक फ्लावर शेप का कटर ले लिया है। इसे मैं एक छोटे छोटे फ्लावर्स निकालूंगी और इन्हें हम अपने चॉकलेट के ऊपर लगाएंगे। इससे हमारी चॉकलेट बहुत खूबसूरत दिखेगी। अगर आप चाहें तो यहाँ हार्ट काट सकते हैं, वो भी अपनी चॉकलेट पे लगा सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आपको अपनी चॉकलेट को कैसे डिज़ाइन करना है। और भी बहुत सारे डिज़ाइनर चॉकलेट्स की वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। इन सभी चॉकलेट क्लासेस के लिए हम बहुत सारे रुपीज़ खर्च करके पेमेंट करके सीखते हैं। तो आपको मेरे चैनल पर ये सारी वीडियोस फ्री में मिल जाते हैं। मैं आपको फ्री में बहुत सारी टाइम टू टाइम नई नई Chocolate Recipe सिखाती रहती हूँ। अगर अभी तक आपने मेरी Chocolate Recipe प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो जल्दी से चैनल पर विज़िट करें, Chocolate Recipe प्लेलिस्ट ज़रूर देखें। वहाँ आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जो बहुत यूज़फुल होंगे। और वैसे भी वैलेंटाइंस आने वाला है, तो अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हो तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और यहाँ देखिए ये जो हमने फ्लावर्स बनाए थे इन्हें मैंने 10-15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया ताकि ये थोड़े सेट हो जाएं। और अब हम इन्हें इस तरीके से बॉनबॉन्स के ऊपर लगाएंगे। इन्हें लगाने के लिए हम वाइट चॉकलेट यूज़ कर रहे हैं। हम वाइट चॉकलेट मेल्ट करके आपको इन्हें सेट कर लेना है। और विंटर सीज़न में क्या होता है फ्रेंड्स, एक छोटी सी प्रॉब्लम आती है कि चॉकलेट बहुत जल्दी हार्ड होने लगती है। तो जब भी आपकी चॉकलेट हार्ड होने लगे इसे आप माइक्रोवेव में रखकर मेल्ट कर लें या फिर डबल बॉयलर पर रखकर इसे मेल्ट कर लें। तो बॉनबॉन्स बनाते टाइम ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी होती हैं।
अगर आप हार्ड चॉकलेट के साथ काम करेंगे तो शेप उतनी अच्छी नहीं आती है, फिनिशिंग उतनी अच्छी नहीं आ पाएगी। तो कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिन्हें ध्यान में रखे आप अपने बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग वाले बॉनबॉन्स रेडी कर सकते हैं। देखिए सभी जितने भी मैंने बॉनबॉन्स तैयार किए हैं सभी पे फ्लावर्स लगा लिए हैं और अब यहाँ पे मैं छोटे छोटे शुगर बीट्स लगा रही हूँ, इससे ये देखने में और भी खूबसूरत लगेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे बॉनबॉन्स तैयार कर लिए और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए मैं इसे आपको काट के दिखा देती हूँ। अब ये देखिए, वाह, बहुत ही प्रिटी, बहुत ही बढ़िया बॉनबॉन तैयार हुआ है और आप देखिए कितना अच्छा है। तो फ्रेंड्स, आज की ये कम खर्चे में बिस्किट के साथ बने हुए chocolate bonbons की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप कोई स्पेशल Chocolate Recipe देखना चाहते हैं या कुछ आपको अलग से सीखना है तो भी कमेंट करके बताइएगा, मैं जल्दी आपके साथ ये वीडियो शेयर कर दूंगी। और फ्रेंड्स, अब मेरे चैनल पे जो चॉकलेट रेसिपीज़ हैं उन्हें देखना बिल्कुल मत भूलना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।